Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस सवाल में हमारे पास एक असर्शन एंड रीजनिंग टाइप का सवाल दिया हुआ है, जिसमें कि हमारे पास दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं और हमें देखना है कि वो दोनों सही है या गलत है। ठीक है, तो हमारे पास फर्स्ट स्टेटमेंट जो है असर्शन के तौर पे वो क्या है कि larger the value of cryoscopic constant of the solvent lesser will be the freezing point of the solution. यहाँ जो स्टेटमेंट दिया है इसका कहने का मतलब है कि cryoscopic constant, cryoscopic constant जो होता है वो के एफ होता है। तो के एफ वैल्यू जो है वो जितना ज़्यादा होगा solvent का उतना ही कम होगा freezing point of the solution. मतलब सबसे ये चीज़ समझने के लिए मेरे पास जो फॉर्मूला है वो हम देख लेते हैं। वो है क्या, डेल्टा टी एफ जो होता है वो होता है के एफ इंटू एम, जहाँ पर एम जो है मोलैलिटी है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं अगर हम के एफ वैल्यू इंक्रीज़ कर दे, के एफ अगर हमारा हायर होगा तो डेल्टा टी एफ क्या होगा, वो भी हमारा इंक्रीज़ करेगा। और डेल्टा टी एफ क्या होता है, डेल्टा टी एफ जो होता है वो होता है T F naught minus T F of solution. तो यहाँ से हम देख सकते हैं टी एफ ऑफ सॉल्यूशन मतलब freezing point of solution जो हो जाएगा वो क्या होगा, T F naught minus delta T F. तो हम देख सकते हैं अगर डेल्टा टी एफ हमारा इंक्रीज़ करेगा तो चूंकि ये, अ, freezing point वाले इक्वेशन में निगेटिव साइन के साथ में है तो हमारा freezing point जो होगा वो क्या होगा सॉल्यूशन का, वो हमारा डिक्रीज़ करेगा। ठीक है, तो यहाँ से हम देख सकते हैं फर्स्ट स्टेटमेंट जो कहा गया है कि larger the value of cryoscopic constant, मतलब के एफ की जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी उतना ही कम होगा freezing point of solution. तो हम देख सकते हैं freezing point हमारा सॉल्यूशन का घटा है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो तो हमारा सही है। सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है कि depression in the freezing point depends on the nature of solvent. तो depression in freezing point जो है वो कह रहा है कि नेचर ऑफ solvent पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो हम देख सकते हैं depression in freezing point कहने का मतलब क्या है, डेल्टा टी एफ है। तो डेल्टा टी एफ जो है वो किस पे डिपेंड कर रहा है, वो के एफ पे डिपेंड कर रहा है और मोलैलिटी पे डिपेंड करता है। और मोलैलिटी क्या है, मोलैलिटी होता है number of moles of solute into thousand upon mass of solvent. तो ये कहीं पर भी जो है नेचर ऑफ solvent पे डिपेंड नहीं कर रहा है, बल्कि ये मास ऑफ solvent पे डिपेंड करता है। तो हम देख सकते हैं ये जो रीज़न दिया हुआ है ये स्टेटमेंट हमारा गलत है। तो हमारा आंसर जो होगा वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारा ए पार्ट, सॉरी ये हमारा सी पार्ट जो है वो इसका आंसर है। ये सी जो होगा वो इसका आंसर होगा। इसके लिए एक और एक्सप्लेनेशन मैं समझा देता हूँ कि यहाँ पर हम देख सकते हैं कि depression in freezing point delta T F जो है वो क्या है, एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है।
ठीक है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हम जानते हैं क्या है, वो डिपेंड करता है number of particles of solute पे, तो वो सॉल्यूट के पार्टिकल्स पे डिपेंड करता है ना कि solvent पे। ठीक है, तो इस कारण से हम यहाँ से देख सकते हैं कि ये नेचर ऑफ solvent पे नहीं डिपेंड करेगा, मतलब ये रीज़न जो है वो गलत है। ठीक है, तो इसलिए भी हम कह सकते हैं कि ये ऑप्शन हमारा सी जो होगा वो राइट आंसर होगा। ठीक है, थैंक यू।